हेलो फ्रेंड्स हुँछू पार सोरट या लास्ट लेक्चर नी अंदर आपड़े एथिक्स नी अलग-अलग वीडियो जोया था अवे आगड़े वाद करवानी श्यक अगत्यना टॉपिक नी एक महत्वना टॉपिक नी जेश एमोशनल इंटेलिजन्स यह लगे भावात्मक बुद्धी मता अथवा भावनात्मक बुद्धी मता मित्रो अत्यार सुधी आपड़े इंटेलिजन्स उपर वधारे फोकस करता आता परन्तु प्रशाषण नी अंदर जैरे अपड़े शाषण सिल सेवगतरीके जैशू त्यारे अब भावात्मक बुद्धी मता जेश है जरूरीश में तरों मात्र भावात्मक बुद्धी मता जेश है ये प्रशाशन नी अंदर अद नहीं परन्तु जे आपड़ू निजी जीवन जेश है आपड़ू जे रेगुलर जीवन जेश है ये अपने मार्वदर्शित करेश तो आपड़े वात करवानी शे भावात्मक बुद्धी मता जी इमोशनल इंटेलिजन्स नी उगणी सो पंचानो सुधी सामान्य रिते अलग-अलग देश ना जे नेताव हो शे अलग-अलग जे कर्पारेट्ट सेक्टर ना जे अलग-अलग लिडर्श ये इमोशनल इंटेलिजन्स करता वधार मोहत्व इमोशनली एक एटलो श्ट्रोंग शे एक सारो लीडर बनी शेके आपड़े जोई है तो अत्यारे नरेंद्र मोधी जेश है कदाज एनी पासे नोलेज गणों ओछुष पन इमोशनल इंटेलिजनस के हुष है वधारे शे भावात्मक बुद्धी मता के भी शे वधारे शे त बुद्धी मता नोँ सिध्धान्त नो वर्णां करो तो एने जे भावात्मक बुद्धी मतानों सिध्ध्धानत आईपो ए alsok टोटल पाँश प्रकार आप एलो शे डेनियल गोलमेल द्वरा जे रजु करायलू जे मोडल शे पाठ प्रकार शे एनी एक बूक अती एक बुक नी अंदर एने आनी वाद करी ने पछी बधा लोको अतियार जो इंटर्यू होई तो इंटर्यू नी अंदर तमारा नोलेद ने मात्र चेक नथ चेक करवा मावेश कांके प्रशाशन नी अंदर इंटेलिजनसी करता आपन वधारे महत्वनु शे एमोशनली तमें कितला श्ट्रॉंग शोय ओके तो इने एक बूक लखेली इमोशनल इंटेलिजनस वाई इट केन मेटर मोर धन आईक्यू कई दीते ए वधारे इफेक्ट क गांधी जी एटलो बुदू एजुकेशन क्वालिफिकेशन सारू नो तू पन ग्लोबल लीडर तरीके ए सारा एवा लीडर थे गया तमें नेलसन मंडेला लेलियो बराक ओबामा लेलियो जी परी इसारा एवा लीडर एनी अंदर एक वेल्यू हती यह तो इमोशनल इंटे तो त्यारे मने किकाणी मेडम एक सवाल पुछयो तो के भई तमारा पासे नोलेज सिवाई बिजू शुँ सारू हो जोई मिंसके कोई अधिकारी जी एशे यह यह पासे इंटेलिजन सिवाई अथवा गनान सिवाई बिजी कई वस्तो हो जोई त्यारे में आज जाओ बैप अधिक्स ना अंसर नी शर्वाद आपड़ अलगला क्रेश्चन पन जोई शुँ आपड़े वीश जेतला प्रश्ण पन सोल करशु एथिक्स ना कि कई रीटे आपड़े एथिक्स ना अंसर ने एफेक्टिवली लखी शेके कान कि आपड़ों में टार्गेट शे आपड़ GPSC नी अंदर मुख्य परीक्षानी अंदर सारा माक्स लावी है और त्यारे GPSC मुख्य परीक्षानी अभ्यास करम बढ़ली ग्यो शे बसो शब्द मा तमारे जवाब लखवा ना शे अने एपण 10-10 माक्स ना 15 क्रेश्चन लखवा ना शे ले 5 माक्स ना जे क्रेश्चन समझ वी ओके सपोज देट जारे तमें कोई वेक्ति साथे कॉम्यूनिकेशन करो शो एमोशनल इंटेलिजिस नूं महत्वश हूँ छे के जारे बे वेक्ति एक बीज़ा साथे वाद चित करता हूँ बे वह के जाजा लोको हूँ तो त्यारे पोतानी भावना वने समझ वी के मारी मने गुस्वो शे जो मने गुस्वो जल्दी आवे शे तो मारे गुस्वाने कंट्रोल करवा रहा हूँ वधारे पड़तों सेंसेटिव शू कोई बाबत प्रत्य तो मारे मारी सेंसेटिविटी ने कंट्रोल करवा रहा हूँ लाश हूँ छे कि पोतानी भावना वने सम सामे वडा वेक्ति नी भावनाओने समझ भी औजो मित्रों यहां एक महत्म नी वस्तु कि दी चे सामे वडा वेक्ति नी भावनाओने समझ भी तो तम्हारा माइक नभी वेल्यू करियर था शे शे समानू भूती समझाई शे समानू भूती मारे emotional intelligence नू में बहुँ सार उधार नाय पूदू एक मुवी छे मुन्नाभाय MBBS लास्टाइम पन आपड़े नी वाद करी थी तो नोग समाज ये तमें सांबल जो अने YouTube नी अंदर पन अवेलेबल छे समाज के एक कारकून तरीके medical जे college हती ये जे hospital हती ये नी अंदर काम करता कारकून साथे एक मुन्नाभाय काई रीते सवाद करे तो एक emotional intelligence नू बेश्ट एक्जामपल जे के सामेवळा वेक्तिनी भावनाओने समझ भी के ये नू पन महत्वा एटलूच छे तमारे पोता नी जातने तिया तमें मुको तो ये एक नवी value create थाए ये शे empathy, समानू, भूती अने पोतानी भावनाओ उपर नियंतरन राखवान त्यार बात पोताने सपोजेट तमने कई कई देश सपोजेट उदाहन तरीके आपना लेए तो district collector शे district collector पासे कोई महिलाओ आवेश अने महिलाओनों प्रश्ण शे के एना विस्तार नी अंदर health नी facility सारी नथी अत्वा जे अलग-अलग प्रकारना जे कर्मचारी वावेशे बहु लेटा सरखा जवाद नथी आपता तो collector शू करवानों शे येनों सवाल अगत्यनों शे कलेक्टर पासे आनी पहला बे कोई एमेल आयवा था अत्वा कोई एमेल रिलेटिवस आयवा था अने collector ने मिंस के गमे ते मन फावेम कही गया अत्वा एना उपर प्रसराइज किरू दू छता आपण collector आ वेक्ति नी वाद शांति री सांवड़वानी शे अने collector ने ते आरा गुसो शे वेक्ति ओपर रती है पन शूं करवानुशे पोतानी भावनाओने समझवानी शे यहनू नियंत्रन करवानुशे अने सामे वाड़ा वेक्ति ओने भावनाओने समझवानी शे आज 3OG IV शे चे लेडिज आई भी शे कि जे विस्तार नी अंदर हेल्थ नी सारी फैसेलिटी न थी तो एना प्रश्णनू समाधान करवानुशे यहले शूं करशे collector पोतानी जातने तिया मुक्ष यहले वेक्ति नी भावनाओने समझवा अने पोतानी भावनाओ पर नियंत्रन राखी सामे वाला वेक्ति ने कुष्ण का पुर्वक मार्ण दर्शत करवानी जे कड़ा जे शे ने आपड़े शूं कहिए शे भावात्मक बुद्धी मता भावनात्मक बुद्धी मता कहिए शे तो मैं यह उदाहन द्वारा तमने समझेगू अवा कोई पन उदाहन होई शर आमे सिविल सेवक नूँ कलेक्टर नूँ उदाहन इटला माटे एपू काणके आपड़े भविश्यमा तियां पोँचू भानू आपड़े डेप्यूटी कलेक्टर तरीके आगल सेवा आपपानी शे अटला माटे में एग्जामपलाई पूशे तो डेनियल गोल्मेन डेनियल गोल्मेन द्वारा रजु कराएला अलग-अलग मोडल डेनियल गोल्मेल जे शे है एने पण अलग-अलग मोडल रजु करा था पेला शुकी दू? स्वय जागरूती Self-awareness इमोशनल इंटेलिजन्स क्या रहे आवे कि जारे तम्हें अंता करण तुई तम्हें जागरूत हुए कि भाई मने गुस्व आवे शे हुँ शांत नथी रहे शकतो हुँ वधारे पड़तो सेंसेटिव शेंसेटिव शें कोई पन बाबत प्रते वधारे पड़ती ओवर सेंसेटिविटी पन खराब शें तो स्व जागरूती बहुत महत्वनी शें बिजू स्व नियंत्रण अवे जारे तमने कोई व्यक्ती कहीं अपशब्दों केशें अत्वा तमने कोई व्यक्ती जेशें अलग-अलग प्रकारना गाला-गाली करीन वयो जाईशें तो तमारे गुस्चे नथी थावान तमारे नी वात्षांती थी सामबलवानी शें तो स्व नियंत्रण आवेग के क्रोध नू नियंत्रण करवानू शें त्यार बाद स्व प्रेणा भावनावना उप्योग्ती लक्षो ने पामवा माटे निक्षमता ओके खे सोशियल С्कील सामाजी कुषरता कि समय कई रीते एंने इच्छी डिशामा महर्दर्शक करो खृश ओके आबोव महत्वनी वस्तु शह सक्त जिब तम्हें डायराक वीज मारे बीले पारे नहींúcar आरि अंता नोगे चैंट विलेटा घ्र कायथे ये तमारे अपना वुजो ये तो आशो थियो emotional intelligence चियो कि तम्हें individual ethics औने जे public ethics ये बनने वच्चे balance रहेको औने तमारी integrity पुण continue तम्हें जालवी रहेके तो आ समानू भूती जे शो है ए सारी दीते संगर्ष गटाडवाब अपने गणई मदद रू थती होई तो आपड़े जो ये के निजी जीवन मा एटला के individual life मा अने public life मा emotional intelligence नी शो उपियो गीता शे तमने directly question पुछी शके के भावात्मक बुद्धी मता नी शो उपियो गीता शे आपड़े एक question पन आगल सोल कर शो जारे में 20 जेटला question किदा शे तो आपड़े एक प्रश्ण येवो हो शे के emotional intelligence ये भावात्मक बुद्धी मता वगर नो जे civil सेवक जेशे एक robot जेवो शे आप प्रश्ण आपड़े शोल कर शो ओके दस माक्स मा अगल बदी आवे एनी उपियो गीता शो शे लीडर्शिप नेत्रुत्व आपड़े लीडर्शिप ना सारा गुणों जो यादा के धिरज होवी जोए नेतानी अंदर बिजू के समानू भूती होवी जोए सारो येवो communication जो communication skill होवी जो communication skill त्यारे जावे के जयारे तम्में लोको नी जो कोई सारो येवो speaker क्या रहे बन शे के जारे नी स्रोता वोनी लागणियों खबर हशे त्यारे स्रोता वो विशे जान तो नेत्रुत्व सारो येवो करी सक्षे जमके उदान तरीका आपड़े गांती जी न इमोशनल इंटेलिजेंस ना माध्यमती सारुए उन नेत्रूत्व पन जनरेट करी शकाया कानके इमोशनल इंटेलिजेंस शे तो तमारी कॉम्यूनिकेशन स्कील पन सारी शे तमें इजीली लोको ना प्रश्ण सांबल शे बीजू नेताने घनू स्ट्रेस आवया पन तमारू इमोशनल इंटेलिजेंस शे तमें गुस्व नहीं करो शांती पूर्व करेशो वधारे परदा सवेदंशिल नथी तो नेत्रूत्वनो गुण तमारामा विक्सित थशे ये तमें नेल्सन मंडेला लेशो पोई पन उदान लेशे को we know that 27 year 27 वरस जेतला वरस सुधी जेल माई राता नेल्सन मंडेला छता पने नू भाभात्मक बुद्धी मत आ एकली श्ट्रोंग अदी तो सारायवा साउथ आपरिकाना लीडर बनी शेका उके ये नेता दुधो दे वीblil बताओ बिजो संगरष मा घटाडोत जो संगर्ष मा घटाडो बे रते थाखे हो तमारे घरे पन, कुटुम मा पन, संगर्ष मा घटाडो जे शे ओछो थाशे कुटुम नी अंदर पन तमे कुटुम नी अंदर घणा सब्यो शो पन डायरेकली गुस्य थाई जे शो तो obviously जगडो थाशे यले संगर्ष मा घटाडो थवा माते पन emotional intelligence उपयोगी थशे भावात्मक बुद्धी मता उपयोगी थशे बिजू प्रशाशन मा विविद मुल्यों नी प्राप्ति जमके emotional intelligence तमारो होई तो तमारामा obviously सही शुनता आग तमारी पासे कोई सही शुनता आगे अलग-अलग custom जे शे भारत देश विद्धा धरावतो देश तो अलग-अलग भाशा आश अलग-अलग धर्म शे तो आप बदाने तमें accept करशो एना प्रत्य तमारी जे वृत्ती शे सम्मान नी वृत्ती शे पने ये सम्मान नी वृत्ती क्या रह रह शे कि जहारे तमारामा emotional intelligence रशे त्यार है तो सही शुन ताश त्यार बाद समानू भुती सहानू भुती आ प्रकार ना जे मुल्लियो जेश एनी प्राप्ति थर्शे के ना माध्यम थी emotional intelligence ना माध्यम थी लोको नो विश्वास प्रशाशन मा भच शे कई री ते अपने उदाहन त बाद करेली के कोई महिला हो तमारी पासे आवे चेक बै अमारा गाम नी अंदर पाणी नी समस्या शेन तमें मामलत दार शो तमें डाइरक्ट ना पाले त्योग बै अंदर नथी आवानो चालो निकलो तो ये शो थी तमारे एंगर अहां क्रियेट शो तमें गुस्य थे ग् पन क्या रहे आपे शक्षो एमोशनल इंटलिजन से शेत त्यारत तमें शो कर्शो के नी भावनावने समझ शो बै आविस्तार ने अंदर पाणी नथी आओ तमें पोता नी जातने त्या मुख शो कानके डेनियल गोल में ने जे पांच सिधान तो आपा एमपती पन से समान बुटीपनों पन समावेश थाईश और पछी तमें ने केशो के बैहा दस दिवस दस थी पंदर दिवस सुधी मा त्या पाणी आवी जेशे ने हूंपन तमारी साथे रहे ने त्या काम करेश तो ये शो चू एनो विश्वास वेदो के मा विश्वास वेदो लोक शाही मा ये नो विश्वास वेदो के मा प्रशाशन मा के मैं प्रशाशन भ्रष्टाचारी न थी समझाएशे तो लोकों नो प्रशाशन नी अंदर विश्वास वदेशे लोकों नो प्रशाशन मा विश्वास वेदो येनो मतला बेओ च्यो लोक भागीदारी वदेशे येनो मतला वे हो कि तमारी जे डिमोक्रसी जे शे स्ट्रेंथन थाई शे डिमोक्रसी लोक्षाई जे शे मजबूत बने शे त्यार बाद टीम बिल्डिंग टीम बिल्डिंग पड़ महत्वन हो पासूँश कह रित थि तो कि मैं उदाखें एप जे अब्दुल कलाम नो आपेलू एपे जी अब्दुल कलाम के जे नहीं एक साथे सह कर्मचारी है तो एनी भावनाओने समझा के पई एनों छोकरों जेशे एनों बड़े शेकले बाहर जवुश तो एपे जी अब्दुल कलाम एने पोता नी साथे बाहर लेगिया अने अलो जे व्यक्ति अतो एडले team building कानके communication skill सारी है जे emotional intelligence जेनूं बहुँ सारू है एनी communication skill बहुँ सारी है शतीश धवन लेगियो एपे जी अब्दुल कलाम लेगियो बीजा पन कोई बाहर नेता तो team building अने मित्रो successful माटे सफलता माटे कोई पन प्रोजेक्ट नी सफलता माटे आ team building जेशे बहुँ जरूरी है team building बहुँ जरूरी है group work बहुँ जरूरी है communication obviously communication सारू जेशे communication skill बहुँ सारी है शे कोई पन वेक्ति नूँ वलन बदलवा आ बहुँ महत्वनों उदाहान शे एक बुँ सार्वेव प्रसंग शे भगवान बुद्ध आने अंगुली मान डाकू आ प्रसंग आपने बालपण मा पन सांबले लो तो अंगुली मान डाकू जेशे भगवान बुद्धने मारवा आवेशे पन भगवान बुद्ध जेशे गुसे नत था बगवान बुद्ध गुस्य था या वगर एने समझा आवश समझाईश तो कोईपण वेक्तिनू वलण अने ए अंगुलीमान डाकू भविश्यमा फ्यूचर मा जे ए आखो प्रसंग तो त्यार बाद ए अंगुलीमान डाकू भगवान बुद्ध नो शिष्य बनेश तो आशू शे कोईपण वेक्तिनू जे हिंसक अतो ए हहिंसक बनेश तो आशू शे कोईपण वेक्तिनू बलण बदलवा माटे एमोशनल इंटेलिजनस बोवद जरूरी शे पावात्मक बुद्धी मता जेशे बहुत जरूरी शे आत्मविश्वास वधारेश ओके confidence वधारेश ब्रश्टाचार घट्षे ओव्यसली सही शुनता समानू भुती लोग भागीदारी पार दर्शीता आब अधी जो वेल्यू आवशे तो ओव्यसली ब्रश्टाचार घट्षे एटले अलग अलग जमके सयुक्त राजी अमेरिका भारत देश आब धाये पोता ना अलग अलग सिविल सर्विसिस कोड नी अंदर अधी कारी ने emotional intelligence परशू करे तो के प्राप्त करे ए प्रकार नी ट्रेनिंग आपता होई यह नी भावात्मक बुद्धी मदा अने अमेरिका नी अंदर Sweden नी अंदर बालग पन मा थी emotional intelligence विशे शिखवावाव मा आवेश जेथी एक चारा सारा चरित्र नू निर्मान थाए अने जो कोई वेक्ति मा सारा चरित्र नू निर्मान थाशे तो सारा देश नू निर्मान थाशे ओके यह चरित्र वान लोको थी तो त्या बालग पन थी आ emotional intelligence शिखवाव मा आवेश कोटोबिक सबंधो मा सुधारो में कि दुखे बैगुसे नहीं थाओ एक बिजा नी भावनावने समझ शो एक बिजा साथे सुख दुख नी लागनी शियर करशे तो कोटोबिक सबंधो मा पन सुधारो थाशे तमें जू आजे श्थ्यूशे शूँ आपड़े रोज बरोद न्यूस नी अंदर वात्ता होई कि कोई पन पती पतनी सासु ससरा आ बधा वह सासु वच्चे जगडो थतो वचे नू रिजन शो शे एक बिजा नी लागनी ओने समझ ताथ नाथे जतू करता नाथे गुसे डाइरेक्ट थाई जाई शे तो मित्रो इमोशनल इंटेलिजन्स थी कोप्टूंबिक सबंधो मापन सुधारो थश त्यार बाद यूवानों ने आवेश आवेग नी आड असोनों फी बच्चा आवेश जो इमोशनल इंटेलिजन्स थे तो स्ट्रेस फ्री लाइफ आबो उगत के नोचे साई स्ट्रेस फ्री लाइफ आजे आपने कंपेरीजन मां जीवीएश स्ट्रेस फ्री लाइफ पन जीवी शकाष पित्रों प्रशाषनमां कई डिते उपयोगी ठशाष आपने आगल पन जोईव प्रशाषन सु शाषन गुड्ग अपने धेश औरगल्वर्णज उथे उपकर प्रश्चा जुड्क भवर्णज सेलने के आपड़ो रहेट है उटर्भण नी दल्वत producers neighborhoods एमिनिटीज मले तो शाषन एटले शूँ शूँ शाषन एटले शूँ कि दरेक लोको ने पोता नी जरुरियात मुझद नी विविद सुविधावजे शे आंसील थाए एप्रोप्रियेक बेनर नी अंदर समझाईश तो ये सूशाषन शे लोक कल्यान कारी राज्य तो मित्रो प्रशाषन माशूँ आउशे सहीशूँ टाउशे टोलरंस आउशे सत्यनिष्ठा इंटिग्रिटी आउशे जवाद देहित आउशे पारदर्शित आउशे आउशे आ इननाइटेड कींगडम मी एक समीती शे नोलन समीती आनी समीती हे टोलल सात मुल्यओ आ इपाच सात मुल्यू केंडा माटे सूशाषन माटे औहियो साल आमारी शोटकर की इस है? औह यटले ऑब्जेक्टिवीटी、 एच ईटले ऑनेस्टी I एकले इन्टिग्रिटी ओ एटले openness, एटले selflessness, एटले accountability एटले leadership तो आमा जो, जो कोई वेक्ति माँ emotional intelligence हशे है तो obviously आप बधी value जेशे हैं ए प्रात करी शक्षे अना question पन पुछाए गयो शे कि नोलन समीती है कई-कई साथ value IP अबजेक्टिविटी, honesty, integrity, आब अधी value आपड़े जोई गया शे आका openness, selflessness, त्यार बाद accountability आने leadership तो आप बनने value याद राखपानी second ARCA 10 value आपेली या अगर आपड़े चर्चा करेली second ARCA कई 10 value ने महत्वा आपेलू सुशाशन नियंदर आ 10 value होवी जोए पड़ लोको नी demand मुझब काम कोई नेता क्यारे करी शक्षे कि जारे ए emotionally intelligence धरावतो होशे भावातमक बुद्धी मता आशे तो चुँ कर्शे कि सामेवाडा नी भावनाओने समझ शे सामेवाडा वेक्तियों नी भावनाओने समझ शे तो प्रतिभाशिल एफेक्टिव औने efficient वहवट माटे शाषन माटे जरूरीश होशे तो के जरूरीश है emotional intelligence भावातमक बुद्धी मता दरेक श्टेक होलडर ने साथे राखिन काम करीश है आपने वाद करीदी teamwork औने teamwork साए बत्यार है जरूरीश कोईपण supposed न मारे प्रधानमंत्री जंदन योदना एचिव करीश बेटी बचायो बेटी पढ़हो योदना एचिव करीश स्वच भारत एचिव करवबू शे तो स्वच भारत माटे मारे अलगलग NGO ने पन बोलावा पर शे अलगलग लोकोने पने जागरूत करवा आपडशे समजय है? तो ये ना माइटे जरूरी शूं शे team work teamwork क्या रहे थेкими बीओडिंग क्या रहे थे capacity building क्या रहे थे कि जियारे ए वेक्ति मा ए ग्रूप मा भावात्मक बुद्धी मता हशे ओके, त्यार byत काम प्रतिय प्रति बद्धताए भावनावनू योग्य संचालन करवाथ ही आवाए शे अब उगत्यन हुशे कमिटमेंट कमिटमेंट क्या रहा हो शे के जारे तमें तमारी भावनावन नियंत्रन करश जो सपोजेट मारे जीपीएसी पास करवी शे मारू कमिटमेंट शे के आई विल बी क्रेक्ड जीपीएसी बाई टूथाउजन फेंट तो आग्या रहा थाश के जारे वू मारा अन्य मुल्यों नियंत्रन करश के वा तो के गुसो शे डिस्ट्रेक्शन मारे कोई बाबत मां डिस्ट्रेक्शन आई भी याई शे तो आँ वस्तूने नियंत्रन करवी पन अगत्यन हो शे तो क्या रहे करी शक्षो के जारे तमें इमोशनली इंटेलिजन्स बावात्मक बुद्धी मता तमारी सारी अशे त्यारे समझेश त्यार बाद जाहर सेवावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा हंगरश तो इने सावने होटलोंःक्राइड kway उसित ना chi बोदयलों बोदयो इतो तोवर यक्रें कशे कलेक्टर नेन लाखक है लोगली तेतता विश्तार बडर हूं मा जे बाकी रहेलू जे भोजन जेशे आप पान। तो आश्यों थी। लोको सुधी इजीली सेवा पहुंचाएगी। केना माध्यम थी एमोशनल इंटेलिजनस ना माध्यम थी। येनू सारू भवात बुद्धी मत आके वेधी सारी है थी। त्यार बाद में लाश्ट टाइम किरण बेदी नूँ पन उधारना आपेलू के जेने तीहार जेली अंदर रिफोम करेला तीहार जेली अंदर जेल सुधारा करा योगा, मेडिटेशन, आप्रका नी अलगलग प्रवुती फेला भी तीहार जेली अंदर अन्न आजे केस्टड प्रिटिकल अवेर ने सावे, ए लोको प्रश्ण बुद्धा थाए, समझाईश, और लोक शाही मां बहुँ सारी भाबत शे, लोक भागिदारी वधे, तो मित्रों आपने यां चर्चागिरी भावात्मक बुद्धी मता, भावात्मक बुद्धी मता शूँष, डेनियल ग कम्पनीनों CEO बनाओ के ना बनाओ, तो यहां आपने जो व्याख्या शूँष, जो emotional intelligence शे तो शूँथाश, team building कही रिदे, तो तम्हें बद्धा ने सारी दीते ट्रीट करता आश, समझ जो, सारी दीते ट्रीट करता आश, कोई पन तम्हारों कर्मचारी शे ने तम्हें सारी ट्रीट करता आशो, तो एनी जे loyalty जे शे कंपनी प्रत्य के विदे शे शे वधी जख शे, और जारे नी loyalty कंपनी प्रत्य वद शे तो तम्हारों जे वहिवड जे शे के वो थशे effective शे, और कंपनीने maximum benefit शे अपने जो एकिबढ़ा व्याख्या शूँष, डेनीयल गोलमेल द इनी चर्चा करो, ओके एक क्वेस्चन पुछे, त्यार बाद आपड़े उप्यों गीता जोए, के बई उप्यों गीता शुँँछे, नेत्रुत्व, संगर्ष्मा घजाडों कही रिदे करें, प्रशाशनमा, सही शुनता, पार दर्शीता, समानू भुती, सहानू भुती, सत जुबनेश, आत्मविश्वास, प्रष्टाचार घट्षे, इनोवेटिवनेस, कोटुबिक सबंधों मा सुधार, युवानोंने आवेश, अने आवेगनी आड सरोथी बचावेश, स्ट्रेस फ्री लाइफ, प्रशाशनमा, आपड़े जोई उप्यों, अलग-अलग मुल् ओके, त्यार बाद काम प्रतियनी प्रति बधतावो अच, त्यार बाद आपड़े चर्चागेरी के जाहर सेवाओ सेहला इती पौँच, जवाब देहीता, अने पारदर्शीता सुन्नीची थाई, तो लोग भागीदारी वच, अने सुष आशनमा, पब्लिक पार्टिसिप पेशन वो अगत्ते नुझ, ओके, तो आपड़े बेजिक वाद करी, इमोशनल इंटेलिजनस नी, भावात्मक बुद्धी मता नी, ओके, थेंक्यू, थेंक्यू सो मत,